कई बार ऐसा होता है कि हमें बहुत ही टेस्टी और चटपटा खाने का मन करता है और घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो हम बेसिक इंग्रेडिएंट से आज आपको बना के दिखाएँगे ये रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया था चना दाल, इसको दो घंटे पहले भिगा लिया था। सिलबट्टे पे इसको पीसेंगे तो और ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इसमें मैंने डाल दिया है आठ से दस कली लहसुन, मिर्ची डाल देंगे दो से तीन, अदरक आधा इंच, मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं कितना तीखा चाहिए। इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। अब मैंने लिया है यहाँ पे तीन प्याज, फिर से आठ से दस कली लहसुन, मिर्ची और अदरक का टुकड़ा, टमाटर। प्याज और टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और इसको कुकर में डाल के दो से तीन सीटी हम इसमें लगाएँगे ताकि ये बॉईल हो जाएगा। बॉईल होने के बाद इसको हम निकाल के रख देंगे। और यहाँ पे मैंने जो मसाला पीसा हुआ है, चना दाल पीसा है, अब उसको ले लेंगे। इसमें डाल दिया है हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, यहाँ पे हींग डाल दिया है जो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, खटाई का आमचूर आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच, जीरा आधा चम्मच, काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच। इन सभी को डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे कोई आप स्ट्रेनर या कोई जाली इसी तरीके से लेके उसमें घी लगा के इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से फैला के आप साइड साइड से एक नाइफ़ के हेल्प से इसको एकदम अच्छे से चिकना भी कर सकते हैं। भगोने में मैंने पानी डाल दिया है। अब इसको स्टीम से पाँच से दस मिनट तक हम इसको पका लेंगे। आप इसको बीच में चेक कर सकते हैं किसी भी टूथपिक से या फिर चाकू से कि ये हो चुका है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने चेक कर लिया, ये बिल्कुल अच्छी तरीके से हो चुका है। आप देख सकते हैं चाकू एकदम साफ़ है। बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम इसको काटते हैं तो गर्म ही रहता है, तो इसके पीसेस जो है वो अच्छी तरीके से कट नहीं पाते हैं। तो पाँच दस मिनट में अच्छे ठंडे हो जाएँगे तो फिर हम इसको काट लेंगे। इस तरीके से नाइफ़ से हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आप किसी भी शेप में इसको काट सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको अच्छे तरीके से काट लिया है। आप पीसेस इसके देख सकते हैं, इस तरीके से निकले हैं। ठंडा हो जाने के बाद से ये प्लेट में से भी बहुत अच्छे से निकल जाएगा। फिर इन सभी को निकाल के एक किसी प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। एकदम अमेजिंग सी टेस्टी बन के तैयार होती है। इसको बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे और बड़े भी बहुत पसंद करेंगे। यहाँ पे मैंने प्याज और टमाटर को जो बॉईल किया है वो हो चुका है। अब हम इसको सिलबट्टे पे ही इसको अच्छी तरीके से पीस लेंगे।
थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने ग्रेवी को भी सिलबट्टे से ही तैयार कर लिया है। अब हम गैस को ऑन कर देंगे और एक कढ़ाई रख लेंगे। तो ये इसको मैं सरसों के तेल में ही बनाऊँगी तो दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है। अब हमने जो पीसेस में काटे हैं उसको इस तरीके से डाल के दो से तीन मिनट इसको फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा देर हमें फ्राई नहीं करना है क्योंकि ये ऑलरेडी पक चुका है। तेल में थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, बस तब तक ही पकाना है। इसको बीच बीच में चलाते जाएँगे, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। आप देख सकते हैं, दो से तीन मिनट बाद मैंने इसको निकाल लिया है, ना तो ज़्यादा ब्राउन हुआ है। जो हमारा बाकी का बचा हुआ तेल है, उसी में हम मसाला को तैयार कर लेंगे। एक तेज पत्ता को तोड़ के डाल दिया है, जीरा आधा चम्मच आधा चम्मच राई, आधा चम्मच मेथी और आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे इसमें। अदरक आधा इंच इसको दरदरा कूट लेंगे। तड़का हो जाएगा तो टमाटर की प्यूरी भी डाल देंगे। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके पाँच मिनट तक हम पका लेंगे। जब ये इस तरीके से हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच। सिर्फ बेसिक से मसाले जो घर के होते हैं उसी में हम इसको बनाएँगे और मसाले को अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक इसमें अच्छी खुशबू ना आ जाए और मसाला कढ़ाई को छोड़ने ना लग जाए तब तक हमें इसको पकाना है। देखिए मसाला हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है, खुशबू भी आने लग गई है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी को डाल के इसको मिक्स कर लेंगे और इसको थोड़ी देर बॉईल होने के लिए रख देंगे। बॉईल हो जाने के बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर। जीरा पाउडर लास्ट में डालेंगे ताकि बहुत ही अच्छा टेस्ट आए, इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी।
जब मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से पक जाएगा, बॉईल हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे गट्टे को। इसको हमें ज़्यादा देर तक बॉईल नहीं करना है। सारी चीज़ें जब अच्छे से हो जाएगी तो लास्ट में ही डालेंगे। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, ये ना तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। इस तरीके से हम इसकी कंसिस्टेंसी रखेंगे। दो मिनट बाद इसको पकाने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। फिर उसके बाद तीन से चार मिनट इसको हम पका लेंगे।
जब ये अच्छी तरीके से पक जाएगा तो हम लास्ट में इसमें डाल देंगे गरम मसाला और हमारी टेस्टी सी सब्ज़ी बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप मेरे सारे वीडियो देख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।